Two wheeler loan का आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट बताएंगे कुछ टॉप बैंक्स का। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आती है जो बैंक, वो नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है 17.55% से स्टार्टिंग 19.30% तक जाएगा। लोन अमाउंट यहाँ पे 20,000 से 25 लाख तक का जो है मैक्सिमम लोन अमाउंट ले सकते हो आप। प्रोसेसिंग फीस जो लगेगी 2% लगेगी आपके लोन अमाउंट का प्लस जीएसटी, जो कि मिनिमम होगी 1000 रुपए। फिर जो नेक्स्ट बैंक आती है वो आती है प्राइवेट सेक्टर की टॉप बैंक, जो कि है HDFC bank, जहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है 14.50 से और यहाँ पे जो है 2.5% लगेगा आपके लोन अमाउंट का processing fees. Punjab National Bank 10.90% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होगी, 0.5% आपका जो है प्रोसेसिंग फीस लगेगी आपके लोन अमाउंट का, जो कि मिनिमम होगी 500 रुपए और मैक्सिमम जाएगी 1000 रुपए तक। फिर आता है नेक्स्ट बैंक जो आती है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, 11.95% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग है, 10 लाख तक का मैक्सिमम लोन ले सकते हो यहाँ पे। एक्सिस बैंक में 11% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग है, 25,001 रुपए से यहाँ पे लोन की स्टार्टिंग होती है, 2.5% आपके लोन अमाउंट का प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे लगेगी। अब आते हैं हम देख लेते हैं एक एक बैंक के बारे में डिटेल में, यहाँ पे क्या मंथली सैलरी रिक्वायर होती है, कितने टेन्योर के लिए आप लोन ले सकते हो। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पे आपको बोथ two wheeler loan और सुपर bike loan दोनों ही टाइप की आपको स्कीमें वगैरह मिल जाएंगी। अगर आपको सुपर बाइक वगैरह कोई लेनी है उसके लिए आपको ज़्यादा अमाउंट की जरूरत होती है तो भी आप स्टेट बैंक से ले सकते हो, और अगर आपको कोई कम सस्ती वाली बाइक भी लेनी है तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे लोन वगैरह मिल जाएगा। मिनिमम इनकम जो रिक्वायर्ड होती है वो 12,500 रुपये होती है। मिनिमम लोन अमाउंट जो है 20,000 का ले सकते हो यहाँ पे। रीपेमेंट जो है मैक्सिमम 3 साल के लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हो। नेक्स्ट बैंक जो आती है वो आती है HDFC bank. यहाँ पे आपको 100% ऑन रोड प्राइस पर जो है आपको फाइनेंस कर दिया जाएगा। मतलब अगर बाइक की वैल्यू 1.5 लाख रुपए है तो आपको 1.5 लाख रुपए तक का जो लोन है वो HDFC bank आपको प्रोवाइड कर देगा। मिनिमम जो मंथली सैलरी रिक्वायर्ड होती है वो 10,000 रुपए होनी चाहिए। फ्लेक्सिबल रिपेमेंट ऑप्शन वगैरह मिल जाएगी। यहाँ भी आप जो है मैक्सिमम 3 से 4 साल के लिए यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो। और यहाँ पे fast and easy loan approval and disbursement आपका कर दिया जाता है। ऑनलाइन लोन एप्लीकेशन प्रोसेस भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट बैंक जो आती है वो आती है पंजाब नेशनल बैंक। यहाँ पे स्पेशल two wheeler loan की स्कीमें चल रही है फॉर वुमेन बोरोवर। अगर कोई वुमेन बोरोवर है उसको जो है अपना स्कूटर वगैरह बाइक वगैरह खरीदनी है उसके लिए यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट में थोड़ा सा कंसेशन वगैरह भी दिया जाएगा। आपको रिपेमेंट पीरियड जो है 5 साल के लिए मैक्सिमम आप ले सकते हो for scooters and motorcycle. Low minimum monthly salary जो है यहाँ पे रिक्वायर होती है। यहाँ पे आपको यूनियन बैंक ऑफ इंडिया आपको 10 लाख तक का जो है मैक्सिमम लोन प्रोवाइड करती है। यहाँ पे कोई प्रीपेमेंट पेनाल्टी आपको नहीं देनी पड़ेगी। यहाँ पे अगर आपका सिविल स्कोर 700 या उसके ऊपर है तो आपको कोई भी गारंटर की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। जीरो प्रोसेसिंग फीस है, यहाँ पे कोई भी प्रोसेसिंग फीस आपसे नहीं ली जा रही है। आप जो है मैक्सिमम यहाँ पे 3 साल के लिए यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो। नेक्स्ट बैंक जो आती है वो आती है एक्सिस बैंक। यहाँ पे भी आपको 100% ऑन रोड प्राइस पर जो है फाइनेंस कर दिया जाएगा। रीपेमेंट टेन्योर आप मैक्सिमम 4 साल के लिए ले सकते हो। आप यहाँ पे जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो two wheeler loan के लिए एक्सिस बैंक से, और मिनिमम डॉक्यूमेंट आपके रिक्वायर होते हैं। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं two wheeler loan के लिए क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर होती है।
तो यहाँ पे एज जो मिनिमम सैलरी के लिए रिक्वायर होती है वो 21 साल है और सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए भी 21 साल है। मैक्सिमम जो है यहाँ पे 65 टू 70 ईयर्स तक जो है यहाँ पे लोन ले सकते हो और सेल्फ एम्प्लॉयड में भी सेम है। सैलरीड के लिए जो मिनिमम मंथली सैलरी रिक्वायर्ड होती है वो 7,000, वो हर बैंक के हिसाब से अलग अलग सैलरी होती है। कोई बैंक आपसे कम लो सैलरी पर भी जो है यहाँ पे आपको लोन प्रोवाइड कर देता है, लेकिन कोई बैंक ऐसे होते हैं जो आपको 10,000 15,000 की सैलरी पर ही लोन प्रोवाइड करते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए जो मिनिमम जो सैलरी होनी चाहिए वो 6,000 होनी चाहिए। क्रेडिट स्कोर जो है आपका 750 के ऊपर होगा तो बैंक आपको लोअर इंटरेस्ट रेट पर जो है आप लोन प्रोवाइड कर देगी। लोन अमाउंट देखिए 100% ऑन रोड प्राइस पर फाइनेंस कर दिया जाएगा, चाहे आप सैलरीड हो चाहे आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो। रेजिडेंट स्टेबिलिटी कितनी है, तो अगर आप जो है जिस जगह पे रह रहे हो, करंट एड्रेस है आपका, तो एटलीस्ट 1 ईयर से वहां पे रह रहे हो। फिर यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए, तो सैलरीड हो तो 1 साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड कोई बिजनेस वगैरह करते हो तो आपको 1 ईयर का जो है यहाँ पे भी एक्सपीरियंस वगैरह होना चाहिए। अब यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं, तो सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए से आइडेंटिटी प्रूफ में आप PAN card, voter ID card दे सकते हो, एड्रेस प्रूफ में अपना कोई बिल दे सकते हो, पासपोर्ट दे सकते हो। आप सैलरीड के लिए जो इनकम प्रूफ देना पड़ेगा उसमें देना पड़ेगा आपको सैलरी स्लिप आप दिखा सकते हो, इनकम टैक्स रिटर्न दिखा सकते हो, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट दिखा सकते हो। वहीं सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए भी जो है इनकम प्रूफ में bank account statement, income tax return और ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट वगैरह यहाँ पे आपको दिखानी पड़ेगी अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो।